कुछ नहीं, कल चाहे जान देना पड़े लेकिन सुबह उठना है। पाँच मिनट में कुछ बिगड़ता है। आपको भी लगता है कि हाँ यार पाँच अगली बार दे लेंगे। इसके टालने की आदत है सर। वो तीस साल पुराना मन है, याद रखिएगा। और आप एकदम नए हैं। उठे एक बजे नहीं नहीं, तुरंत कह देता, अब तो एक बज गया, दोपहर हो गया। दोपहर में ऑक्सीजन लेवल कम होता है, साइंस कहती है। तो चलो कोई बात नहीं, अब कल से कर लेंगे। ये पहला बड़ा इंपॉर्टेंट फेस है कि आप देख लें। आपने अलार्म लगाया सुबह चार बजे का, और शाम को आप एकदम ताव में हैं कि बस कल कल चार बजे कुछ भी हो जाए, खत्म, सारी नाटकबाजी। और रात में आप एकदम ताव में हैं कि कुछ नहीं, कल चाहे जान देना पड़े लेकिन सुबह उठना है। अलार्म लगाया आपने, सुबह चार बजे अलार्म बजा। अब आपके इस मन ने ये नहीं कहा कि नहीं उठना है ना, ये तो ये कहेगा ही नहीं। ये इसकी खूबसूरती है सर, ये नहीं कहता ही नहीं। ये आपसे पता क्या कहेगा कि पाँच मिनट यार, पाँच पाँच मिनट में कुछ बिगड़ता है। आपको भी लगता है कि हाँ यार पाँच मिनट में क्या चार बज रहा, चार पाँच पे उठ जाएँगे। सर आप इसकी चालाकियाँ समझो सर। और आपने आँख बंद कर ली, और जैसे ही आपने आँख बंद की, अगली बार जो आपकी नींद खुली तो साढ़े आठ सुबह बज रहे थे। मजा तब आएगा सर, तभी आपको जलील करेगा कि देखो तुम उठ ही नहीं पा रहे हो, तुमसे कुछ, और पूरा दिन आपका भारी रहेगा, आपको पता नहीं चलेगा, क्योंकि ये जलील कर रहा है ना अंदर से। आप उखड़े हुए हैं, पूरे दिन पढ़ाई नहीं हो पा रही। अब अगर वहीं पर ही आपसे कहते कि चलो यार आज कोई बात नहीं कल कर लेंगे, ना ना, जलील करेगा ये आपको, पूरा दिन आप डिस्टर्ब रहेंगे। ये बार बार कहता रहेगा चार बजे उठ ही नहीं पाए, चार बजे उठ लिए होते तो पाँच घंटा पढ़ लिए होते। अरे तो भैया साढ़े आठ बजे से पाँच घंटे पढ़ लो, वो करने ही नहीं देगा वो। ये इसकी चालाकियाँ हैं। वो पहला चरण है सर, फ़र्स्ट फ़ेज़। और एग्जाम्पल देगा कि अभी इक्कीस साल उम्र है, अभी तो हम पापा भी कह रहे थे अभी कोई ज्यादा जरूरी नहीं है, अभी तो ट्वेंटी वन ईयर एज है, अगली बार दे लेंगे। इसके टालने की आदत है सर। ये जो पहला फेस है इसका, वो बड़ा क्रूशियल है, क्योंकि उस माइनोट चीजों को पकड़ना, आप उनके प्रभाव में आ जाएँगे सर। वो तीस साल पुराना मन है, याद रखिएगा, और आप एकदम नए हैं। ये पहला फेस होता है सर। हर अच्छी चीज को कल पे टाल देगा, हर। आप ट्राई करके देख लो। योगा करना है कल से, कल सुबह उठेंगे, ये नहीं ग्यारह बजे उठे तो चलो ग्यारह बजे ही करेंगे, बारह बजे उठे बारह बजे करेंगे, एक बजे उठे एक बजे करेंगे, नहीं नहीं, तुरंत कह देता अब तो एक बज गया, दोपहर हो गया, दोपहर में ऑक्सीजन लेवल कम होता है, साइंस कहती है, तो चलो कोई बात नहीं अब कल से कर लेंगे। ये मना तो करेगा नहीं सर। इसकी सबसे प्यारी बात है, ये किसी भी काम को मना नहीं कर, आपकी किसी बात को मना नहीं करेगा, पर करने भी नहीं देगा। सबसे मजेदार बात, आपकी किसी बात को मना नहीं करेगा, पर सर ये करने नहीं देगा। यही इसकी ब्यूटी है सर। और वो जब आप पकड़ लेते हैं, बस पहले चरण आपका पूरा हो जाता है।
जहाँ आपने उस बात को पकड़ा कि अरे यार, ये तो पंद्रह दिन से मुझे सुबह उठने ही नहीं दे रहा। और सर ये रिपीट करेगा। दूसरे दिन शाम को भी आप कहेंगे कि कल तो उठना ही है। हाँ कहेगा बिल्कुल, एकदम उठना है और तीन पचास पे उठना है। फिर सुबह वही नाटक कर देगा। ये पहला चरण है, बड़ा क्रूशियल चरण है, बड़ा प्यारा चरण है सर। इसकी चालाकियों को पकड़ना सर।